नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज मैं पौधों के लिए बहुत ही बढ़िया चीज़ बनाऊँगी जिससे कैल्शियम,पोटेशियम सब मिलेगा पौधों को। ये देखिए मेरा क्रीपिंग चार्ली का प्लांट है जो पूरी तरह से सूख गया था घर से आने के बाद, तो मैंने इसको पूरा काट दिया था। अभी फिर से वो हरा भरा हो गया है और ये बोगनविला, इस पर भी फूल आ रहे हैं। और ये क्रीपिंग चार्ली की कटिंग भी लगाई थी तभी, तो ये भी देखिए बास्केट हमारी तैयार हो गई है, इसमें नई ग्रोथ आने लग गई है, ये भी अच्छे से चल रही हैं। आज जो मैं बना रही हूँ उससे आप फ्री में अपने पौधे को कैल्शियम,पोटेशियम भरपूर मात्रा में दे सकते हो। उसके साथ उसमें और भी बहुत सारे तत्व होते हैं, आयरन, मैग्नीशियम, वो भी थोड़े-थोड़े अपने आप पौधों को मिल जाएँगे। तो ये बिल्कुल फ्री की चीज़ है, आपको कहीं से कोई पोटास लाने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। तो पोटेशियम और कैल्शियम की भरपूर मात्रा होती है राख में। आज मैं आपको राख बना के दिखाऊंगी। आपके काफ़ी कमेंट्स आते हैं कि घर पे कैसे बनाएं। देखिए अगर आप गांव वगैरह से हैं तो बहुत आराम से आप राख बना लेंगे, वहाँ पर आराम से सब चीज़ मिल जाती है। लेकिन शहर में आप कहीं से भी उपले ले सकते हैं, आजकल मिलते भी हैं, और हवन कुंड में इस तरह से जला सकते हैं, या फिर लकड़ियों को जलाकर भी आप हवन कुंड में इस तरह से जला लीजिए, ये राख तैयार कर सकते हैं। अभी जब तक ये जल रही है तब तक मैं अपना गार्डन का थोड़ा सा काम कर लेती हूँ, आपको पूरा दिखाऊंगी, लास्ट तक वीडियो देखिए किस तरह से हमें इसको बनाना है, किस तरह से कब हम इसको दे सकते हैं। तो अभी मैं यहाँ पर कुछ मैं इन एक दो इंडोर प्लांट्स बाहर बालकनी में रख देती हूँ जिनके कलर मुझे ख़राब से लगते हैं। और अभी इसका कलर बहुत अच्छा हो गया है, ये प्लांट अच्छे से ग्रोथ भी कर रहा है, तो इसको मैं अंदर रख दूँगी, इसको साफ़ करके अच्छे से। और जो अंदर एक प्लांट है एग्लोनिमा का, उसके कलर बिल्कुल बेकार से हो रहे हैं क्योंकि रोशनी अंदर इतनी ज़्यादा तेज़ नहीं जाती है, तो उसको मैं कुछ दिन के लिए यहाँ बालकनी में रख दूँगी जहाँ पर हल्की सी सनलाइट भी आती है और रोशनी भी अच्छी रहती है, तो ये प्लांट ठीक हो जाएगा। इस तरह से हमें करते रहना चाहिए। देखिए राख तो हमारी बन गई है, लेकिन अभी बहुत गर्म है तो इसको छोड़ देंगे थोड़ी देर, बिल्कुल ठंडी हो जाएगी, उसके बाद हम इसको यूज़ में लेंगे। तब तक मैं और काम कर लेती हूँ। ये जो देखिए जरबेरा की इस तरह की पत्तियाँ होती हैं वो हमें टाइम टू टाइम काट देनी चाहिए। जरबेरा पर ज़्यादा पत्तियों की ज़रूरत नहीं है, बिना पत्तियों के भी उस पर दो चार पत्ती हों बस तो भी बहुत अच्छे फूल आते हैं। तो इनको मैं टाइम टू टाइम हटाती रहती हूँ क्योंकि इसकी पत्तियाँ बहुत जल्दी ख़राब होती हैं और अगर हम इनको ना काटें तो ये सारी पत्तियाँ ख़राब हो जाती हैं फिर। और इसमें देखिए दो कलियाँ भी आ रही हैं नीचे से, तो ग्रोथ बराबर बढ़िया हो रही है, लेकिन ये जो ख़राब पत्तियाँ हैं इनको हमें हटाते रहना है। इसमें नई पत्तियाँ आती रहती हैं, फिर जो नई पत्तियाँ आएंगी वो बिल्कुल ठीक रहेंगी। तो देखिए इतनी सारी पत्तियाँ ख़राब मेरे गार्डन छोटे से बालकनी से निकली हैं। डेली ऐसे ही बहुत सारी पत्तियाँ निकालनी पड़ती हैं, तभी पौधे ठीक रहते हैं। तब तक देखिए हमारी राख भी पूरी तरह से ठंडी हो गई है और इसमें है भरपूर मात्रा में कैल्शियम,पोटेशियम। दोस्तों देखिए इसको बनाना कितना आसान है और ये पौधों के लिए इतनी अच्छी होती है कि बिल्कुल रामबाण है ये पौधों के लिए अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो। तो इसको मैं इस तरह से इस डब्बे में करके रख लेती हूँ। महीने में एक बार मैं अपने सभी पौधों में एक से दो चम्मच ज़रूर इसको देती हूँ। तो उसका रिज़ल्ट आप यूज़ करेंगे तो ही आपको पता चलेगा, बहुत ही बढ़िया इसका रिज़ल्ट है। और गुलाब वगैरह जितने भी फूल वाले पौधे हैं इतनी बढ़िया रहती है सभी के लिए कि आप यूज़ करके देखिए और आपको रिज़ल्ट अपने आप ही पता चल जाएगा।
तो मैं आपको एक बार दे के भी दिखा देती हूँ किस तरह से मैं इसको देती हूँ गुलाब में और बाकी जितने भी फ्लावरिंग प्लांट्स हैं सभी में मैं इसका यूज़ करती हूँ। 20 से 30 दिन में हम इसको अपने पौधों में दे सकते हैं। तो ये गुलाब का पौधा है, सबसे पहले इस तरह से गुड़ाई कर लेनी है और मिट्टी थोड़ी सी सूखी होनी चाहिए। गुड़ाई करने के बाद इसमें हमें एक से दो चम्मच चारों तरफ इस तरह से राख डाल देनी है। पौधे को इतना बढ़िया कर देगी ये कि आप देखेंगे कि ये वही पौधा है जिस पर फूल नहीं आ रहे थे। इतने फूल आएंगे, पौधा भी एकदम स्वस्थ रहेगा और इसको आप पत्तियों पर भी छिड़क सकते हैं तो कीड़ा वगैरह भी नहीं लगेगा। इसको डालने के बाद पौधे में पानी दे दीजिए। तो बस हमारा काम हो गया और ये आपको 20 से 30 दिन में ही करना है। बहुत बढ़िया आपको फूल मिलेंगे। कलियां देखिए कितनी अच्छी आ रही हैं गुलाब पर। तो आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। मिलते हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much. Bye. जय सिया राम।